हेलो एवरीवन, सो इस वीडियो में मैं आपको Alien Addition Line और Alien Substitution Line के बारे में बताऊंगी। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। Alien Addition Lines में क्या होता है कि आपके पास P1 and P2 आप डिफरेंट पेरेंट स्पीशीज़ ले रहे हैं जो कि एक दूसरे से बिल्कुल ही डिफरेंट है। तो जब आप उनकी Wide Hybridization करवाते हो और क्रॉसिंग करवाने के बाद जो आपके पास F1 आता है, तो अगर वो स्टेराइल आता है, अगर स्टेराइल आता है तो उसकी क्या करवानी पड़ती है हमें, हमें उसकी कोल्चिसिन ट्रीटमेंट करवानी पड़ता है ताकि F1 जो है हमारे पास वो क्या आए, F1 की डबलिंग हो जाए, क्रोमोसोम डबलिंग हो जाए, जिसकी वजह से F1 जो आए हमारे पास अब स्टेराइल ना आए, अब F1 जो है हमारे पास फर्टाइल आ जाए, F1 जो हाइब्रिड अब फर्टाइल आ जाए। अगर हमारे पास F1 fertile आ जाता है तो इस F1 को हम किस नाम से जानते हैं, एम्फी डिप्लॉयड के नाम से जानते हैं। अब इस एम्फी डिप्लॉयड को हम क्या करेंगे, अब हम इसकी बैक क्रॉसिंग करवाएंगे। किसके साथ करवाते हैं बैक क्रॉसिंग? हमेशा पेरेंट स्पीशी के साथ करवाई जाती है। सिमिलरली हमने क्या करना है, यही जो P1 P2 हमने, अ, अ, मेल और फीमेल पेरेंट लिए थे, इसके साथ अब इस एम्फी डिप्लॉयड की क्या करवाई जाएगी, बैक क्रॉसिंग करवाई जाएगी। P1 and P2 parent के साथ इसकी एम्फी डिप्लॉयड की जो जिसको हमने F1, अ, फर्टाइल बोला है, उसकी हम क्या करवाएंगे, बैक क्रॉसिंग करवाएंगे। कितनी बार बैक क्रॉसिंग करवाएंगे, for about two to three time, two to three time हम इसकी बार बार बैक क्रॉसिंग करवाएंगे। बैक क्रॉसिंग का मतलब क्या है, इस F1 hybrid को या तो हम इस वाले पेरेंट के साथ क्रॉस करवा सकते हैं या फिर हम इस वाले पेरेंट के साथ जो है क्रॉसिंग करवा सकते हैं। Now back crossing करवाने के बाद हम क्या करेंगे, इस, अ, पेरेंट, पेरेंट के साथ बैक क्रॉसिंग करवाने के बाद हम जो हमारे पास जो हाइब्रिड आएगा बार बार बैक क्रॉसिंग करवाने के बाद उस हाइब्रिड की हम क्या करवा देंगे, then selfing करवाएंगे। सेल्फिंग का मीनिंग क्या है, जैसे मान लो कि मैं F1 parent को, F1, अ, हाइब्रिड को P1 parent के साथ बैक क्रॉस करवा रही हूँ, तो जो इन दोनों का हाइब्रिड आएगा उस वाले की, अ, मान लो मेरे पास ए आ गया एज अ हाइब्रिड आ गया F1 को जब मैंने P1 के साथ क्या किया, क्रॉस करवाया, ये वाला जो, अ, आपके पास हाइब्रिड आया था जो कि अब फर्टाइल हो चुका है, उसको एक पेरेंट के साथ जब क्रॉस करवाया तो मेरे पास मान लीजिए let it be कि ए ऐसी स्पीशी आई जो कि इन दोनों का एज अ हाइब्रिड आया। अब इस ए की मैं करवाऊंगी सेल्फिंग। सेल्फिंग में क्या होगा, ए को ए के साथ ही क्रॉस करवाई जाएगी। सेल्फिंग करवा दी। नाउ हम क्या करेंगे, जो हमारे पास ए इंटू ए करवाया, जिसको हमने सेल्फिंग बोली है, जिनकी दोनों की सेल्फिंग करवाई है। सेल्फिंग करने के बाद हम क्या करेंगे कि इन दोनों को हम एज अ पेरेंट वैरायटी मान लेंगे। जो पहले हमने इनको सेल्फिंग करवाई है ना इनकी आपस में, तो इन्हीं को ही हम क्या मान लेंगे, एज अ पेरेंट वैरायटी मान लेंगे। इसको मान लीजिए, मैं मान लेती हूँ एज अ रिसिपिएंट, ठीक है, जिसे मैं फीमेल बोल सकती हूँ, और इसको मैं मान लेती हूँ डोनर, राइट। Now recipient वाले का साइन क्या रहेगा आपका ये, एंड डोनर वाले का साइन क्या रहेगा आपका ये। इनको क्रॉस करवाने के बाद क्या होगा कि आपके पास जो अब F1 आती है, अब जो इन दोनों को क्रॉस करवाने के बाद जो F1 आती है ना, इसी में ही एलियन एडिशन का हम बात मेन पढ़ने वाले हैं। F1 का क्या होगा कि जो F1 का एक क्रोमोसोम है ना, राइट, F1 का एक क्रोमोसोम और इनमें से आपकी डोनर वाली कौन सी है, डोनर पेरेंट है ये वाला, ठीक है। अब एलियन एडिशन एक ऐसा मेथड होता है जिसमें क्या होता है कि आपका जो डोनर है ना, वो अपना एक क्रोमोसोम F1 में क्या कर देता है, दे देता है। F1 species में अपना एक्स्ट्रा एक क्रोमोसोम जो है F1 को डोनेट कर देता है। इसको बोलते हैं Alien Addition. Alien Substitution जो है ना आपका सेम एग्जैक्टली सेम रहने वाला है। सब्स्टिट्यूशन में बेसिक मतलब क्या होता है, रिप्लेस करना। सब्स्टिट्यूशन में सारे ही स्टेप वही फॉलो किए जाएंगे, बस लास्ट स्टेप में आ जाएगा। सब्स्टिट्यूशन में क्या होगा आपका कि यहाँ से जो डोनर वाला है ना, डोनर वाला अपना एक क्रोमोसोम इधर ऐड नहीं करेगा, अपना एक क्रोमोसोम इस वाले के साथ रिप्लेस कर देगा। अपना एक क्रोमोसोम F1 के साथ क्या कर देगा, रिप्लेस कर देगा। एक क्रोमोसोम इधर चले जाएगा, इसका क्रोमोसोम इधर आ जाएगा। That is called as alien substitution. Alien का बेसिक मतलब क्या होता है, एक्स्ट्रा आपका कोई जीन का आना, ठीक है, एक्स्ट्रा जीन की अगर हम बात करें, एलियन मतलब जो फॉरेन जीन अगर हम उसको ले सकते हैं, फॉरेन जीन की तरह कंसीडर कर सकते हैं। तो एलियन एडिशन का मतलब क्या है, जब ये डोनर अपना एक क्रोमोसोम F1 को दे देता है, और एलियन सब्स्टिट्यूशन में क्या होता है कि एक जो आपका क्रोमोसोम है इसके साथ रिप्लेस हो जाता है F1 का डोनर के साथ। That is all कि ये आपका एलियन एडिशन और Alien Substitution है इन your Wide Hybridization.